Language Development of the Child, module number 208, Issue of Multilingualism in Pakistani Schools. Dear student, मुझे आपसे इस मॉड्यूल में मल्टीलिंगुअलिज्म यानी कसीर ज़बानी एनवायरनमेंट के बारे में बात करनी है। पाकिस्तान में इसका बहुत अहम इशू है। So Pakistan is a linguistically diverse country with a rich multi multilingual landscape. तो पाकिस्तान में तकरीबन सेवेंटी के करीब लैंग्वेजेस बोली जाती हैं पूरे मुल्क में और डिफरेंट सूबों में। So numerous regional languages including Punjabi, Sindhi, Pashto, Balochi and others, ये सारी ज़ुबानें मिलकर इस्तेमाल हो रही होती हैं। पाकिस्तान में अगर आप देखा जाए तो घर में बयक वक्त बच्चा चार ज़ुबानें सीख रहा था। घर में उसकी मदर टंग या सूबाई लैंग्वेज है, स्कूल में वो उर्दू, अंग्रेज़ी और फिर छठी से वो अरबिक भी सीख रहा है। तो चार पांच लैंग्वेजेस बयक वक्त वो बच्चा सीख रहा होता है, जिससे उसको मल्टीलिंगुअलिज्म के इशू का सामना है। तो regional languages dominant in daily communication, आम तौर पर जो रीजनल लैंग्वेजेस होती हैं वो उसकी आम गुफ्तगू में गालिब होती हैं और these serves an important marker of cultural identity. तो ये एक कल्चरल शनाख्त के अहम अलामत के तौर पर इस्तेमाल होती हैं ये लैंग्वेजेस जो होती हैं। लिमिटेड एक्सपोजर टू इंग्लिश, तो इस इन्वायरमेंट में जहाँ बच्चा मुख्तलिफ़ ज़ुबानें बोल रहा होता है तो उसका इंग्लिश के साथ लिमिटेड एक्सपोजर होता है और जो कि उसकी इम्पैक्ट, उसका असर अंदाज़ होता है उसकी इंग्लिश लैंग्वेज प्रोफिशेंसी पर, यानी इंग्लिश की सीखने की महारत में उस पर वो असर अंदाज़ होती है। और difference in availability of quality of English language instruction, जो क्वालिटी ऑफ इंग्लिश तदरीस यानी इंग्लिश की टीचिंग की जो क्वालिटी सर्विसेज हैं उसको फ्राहम करने में ये मसला होता है। पाकिस्तान के जो स्कूल्स हैं अगर हम उनको देखें डिफरेंट, यानी पाकिस्तान के तमाम स्कूल जो हैं देही देहातों में, शहरी स्कूलों में, प्राइवेट और पब्लिक, रूरल और सारे, इन सब में वो डिफरेंट डिफरेंट प्रैक्टिसेस हैं, जैसा कि मैंने पहले मॉड्यूल्स में भी आपसे बात की। Challenge challenges in English language development, English language development में उनको बहुत से चैलेंजेस का सामना है। So limited resources, exposure to English, तो सबसे पहली बात यह है कि वो इंग्लिश लैंग्वेज के साथ उसका महदूद वास्ता पड़ता है। और डिस्पैरिटीज़ इन लैंग्वेज इंस्ट्रक्शन, तो तदरीस में जो डिस्पैरिटीज़ हैं, मसलन देहाती इलाकों में टीचिंग ऑफ इंग्लिश में फ़र्क है, शहरी इलाकों में फ़र्क है, पोश स्कूलों में फ़र्क है, तो ये भी एक प्रॉब्लम है। तो these affect students ability to come compete in globalized world. तो एक पूरी जो दुनिया है, एक ग्लोबलाइज्ड वर्ल्ड है, उसमें इनका मुकाबला करना बच्चे के लिए मुश्किल है। और to access higher education or employment opportunities, तो हायर एजुकेशन के साथ की एक्सेस और एम्प्लॉयमेंट यानी मुलाजमत के मौक़ों के लिहाज से उसको मुश्किलात का सामना है। अवेयरनेस एंड सेंसिटाइजेशन, अब इन मसाइल के हल के लिए हमें करना क्या है कि raising awareness and sensitize among stakeholder. जो स्टेक होल्डर्स हैं, हमारे बेनिफिशरीज़ हैं या जो आ, लोग हैं, पेरेंट्स हैं, बच्चे हैं, टीचर्स हैं, एडमिनिस्ट्रेशन के लोग हैं, सबको सेंसिटाइज करना चाहिए, उनको अवेयर करना चाहिए, including teachers, parents and policy makers, और promote positive attitude towards different languages. तो बच्चों को आ, में और स्टेक होल्डर्स में लैंग्वेजेस की तरफ एक पॉजिटिव एटीट्यूड पैदा करने की ज़रूरत है। और creating an inclusive language learning environment, सब मिली जुली ज़ुबानों का सीखने का जो माहौल पैदा करने की उनमें ज़रूरत है। और appreciate and value linguistic diversity, तो लैंग्वेज डाइवर्सिटी है उसको अप्रिशिएट करने की और उसको वैल्यू देने की ज़रूरत है पाकिस्तानी स्कूलों में। तो ये था Multilingualism का इशू जिस पर मैंने अभी आपसे बात की।